दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोगों के कुछ कमेंट का रिप्लाई करने वाले हैं, तो चलिए आज की वीडियो हम कंटिन्यू करते हैं और लेते हैं आज का पहला कमेंट। आप में से किसी भाई ने पूछा है, भाई इंडियन वीज़ा पर कुछ अपडेट दो, कब ओपन होगा? दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि इंडियन वीज़ा पूरी तरीके से बंद नहीं हुआ है, यानी कि 100% बंद नहीं हुआ है। बस यह है कि पहले से इसकी मिकदार को, इसकी जो है जिस तादाद में पहले वीज़ा निकल रहा था, इस तादाद को कम कर दिया गया है। आप में से बहुत सारे लोगों का जो है वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है, कुछ कुछ लोगों का वीज़ा निकल पाता है, तो ज़्यादा वीज़ा रिजेक्ट हो जाने की वजह से लोग ये सोच रहे हैं कि वीज़ा बंद हो गया है। ऐसी कोई बात नहीं है। अब यह है कि वीज़ा जो है पूरी तरीके से नॉर्मल तरीके से कब तक ओपन होगा, इसके बारे में जैसे ही कोई खबर मिलेगी तो आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करेंगे। अभी इसके बारे में वेट कीजिए। आज का जो अगला सवाल है, यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। आप में से किसी भाई ने पूछा है, असलम भाई कंपनी नया वीज़ा प्रोसेस बुलाकर काम नहीं देता है तो बैठा हुआ सैलरी का क्या रूल है? दोस्तों, कतर का रूल इसके बारे में यह है कि कंपनी अगर आपको बुलाती है तो आप कतर में जैसे ही जाते हैं तो आप कंपनी की जिम्मेदारी में चले जाते हैं। कंपनी के ऊपर में ज़रूरी है कि वो आपको काम दिलाए। अगर आपकी कंपनी आपको काम नहीं देती है, आप बैठे रहते हैं, तो रूल के हिसाब से आपकी सैलरी बनती रहेगी, क्योंकि काम का देना न देना ये आपके इख्तियार में नहीं है, बल्कि ये जो है ये जिम्मेदारी कंपनी के ऊपर में है। कंपनी वाला अगर काम नहीं देता है फिर भी आपकी सैलरी बनती रहेगी। कुछ कंपनी वाले इस रूल को फॉलो करते हैं, जबकि अक्सर बेशतर कंपनी वाले इस रूल को फॉलो नहीं करते हैं। यानी जब आपके पास में काम नहीं रहता है तो कंपनी वाले सैलरी नहीं देते हैं। अगर इसमें जो है सरासर गलती कंपनी की है, कंपनी में काम होते हुए भी आपको कंपनी वाले काम नहीं दे रहे हैं, तो इसमें क्या है कि कंपनी वाले की गलती है। तो इस सूरत में आप क्या है कि लेबर कोर्ट में लड़ करके इस मैटर में इंसाफ ले सकते हैं। उम्मीद है कि आपके साथ में इंसाफ जरूर होगा। इसमें जो है टाइम लग सकता है, लेकिन मैं अपनी तरफ से यहाँ पर कहना चाहूंगा कि सिचुएशन को देखते हुए समझौते से आगे बढ़ें, ताकि आप अपनी कंपनी के साथ में जब तक चाहें काम कर सकें। दोस्तों, आज का जो अगला कमेंट है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस भाई के पूछने का मतलब यह है कि अगर केस हाई कोर्ट में चला जाए तो इस बीच में क्या है कि इंसाफ मिलने के लिए टाइम लगता है, तो इस बीच में दूसरी जगह काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? तो इसका जवाब है कि बिल्कुल कर सकते हैं। आपके पास में जो कोर्ट का पेपर है, अगर पुलिस आपको पकड़ती है तो उस पेपर को दिखा करके आप, बहुत ज़्यादा चांस है कि पुलिस वाले आपको नहीं पकड़ेंगे, आप छूट जाएंगे, क्योंकि केस के होते हुए कंपनी वाले आपको काम नहीं देंगे तो आपको गुजर बसर करने के लिए इधर उधर काम करना ही पड़ेगा।
दोस्तों, आज का जो अगला सवाल है, आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप में से किसी भाई ने कहा है कि कंपनी वाले रूल को फॉलो नहीं करते हैं। कल मैंने आप लोगों के साथ में एक वीडियो शेयर किया था जिसमें कहा था कि अभी कतर में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। इन दिनों में कतर की तरफ से एक रूल लागू किया जाता है एक जून से लेकर के पंद्रह सितंबर तक के लिए हर साल, जिसमें सुबह दस बजे से लेकर के साढ़े तीन बजे असर के टाइम तक बीच में जो है काम करने का अलाउ नहीं होता है। तो यहाँ पर मैंने पूछा था कि इस रूल को आपकी कंपनी वाले फॉलो करते हैं या नहीं करते हैं, तो इस भाई ने कहा है कि हमारी कंपनी वाले फॉलो नहीं करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप लेबर मिनिस्ट्री को कंप्लेन कर सकते हैं। कंप्लेन करने की सूरत में आपके ऊपर में कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं होगा और आपकी कंपनी के खिलाफ में ज़रूर कार्रवाई की जाएगी। याद रहे कि ये रूल ऐसे वर्करों के बारे में है जो कि बाहर में खुली धूप में काम करते हैं। दोस्तों, आज का जो लास्ट सवाल है, आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप में से किसी भाई ने पूछा है कि सीआईडी से कांटेक्ट कैसे करें। दोस्तों, स्क्रीन पर आप लोगों को सीआईडी का नंबर नजर आ रहा होगा, हॉटलाइन नंबर, लैंडलाइन नंबर, इसी तरह ईमेल एड्रेस आप लोगों को सारी चीज़ नजर आ रही होगी। तो इन चीज़ों के जरिए आप जो है सीआईडी से कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।